Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे राजस्थान के फेमस mirchi vada. बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ शानदार mirchi vada बनकर तैयार होंगे। इस बारिश के मौसम में जब कुछ गर्मा गर्म खाने का मन करे तो mirchi vada को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं कि इन्हें कैसे बनाते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। राजस्थानी मिर्ची वड़ा बनाने के लिए हमने 250 ग्राम मिर्च ली है। ये जो मिर्च है इसमें हम छुरी की मदद से इस तरह कट्स लगा लेंगे। देखिए, हमने इस तरह से इसमें कट लगा लिया है। अगर आप चाहें तो इसके बीज निकाल भी सकते हैं और अगर ना निकालना चाहें तो भी चलेगा, क्योंकि ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती। अब इन सारी मिर्च में हमें इसी तरह कट्स लगा लेने हैं। बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो बेसन का घोल तैयार करने के लिए हमने डेढ़ कप बेसन लिया है। इसमें हम हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून अजवाइन को क्रश करके ऐड किया जाता है, लेकिन हम अजवाइन को स्किप करके एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड कर रहे हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, बेसन को हमने यहाँ पर छान कर लिया है। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका घोल तैयार कर लेंगे। देखिए, बेसन को आप यहाँ पर छान कर लीजिएगा। छाना हुआ बेसन अगर आप लेंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे और आसानी से इसका स्मूथ सा घोल बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए, हमने स्मूथ सा घोल बना लिया है जिसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। हमने इस कप से मेज़र करके डेढ़ कप बेसन लिया और इसी कप का पौना कप यानी कि थ्री बाई फोर्थ कप पानी हमने इस घोल को बनाने में इस्तेमाल किया है। अब हम इसे ढक कर पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अब हम mirchi vada की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो हमने पैन में लिया है दो टेबलस्पून तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च।
एक मिनट तक हमने इनको तेल में अच्छे से सोटे कर लिया। देखिए, हमने यहाँ पर जो हरी मिर्च ऐड की है वो ज़्यादा तीखी नहीं है। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में हमने लिया है एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला, हाफ़ टीस्पून अमचूर, हाफ़ टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टीस्पून हल्दी पाउडर, थ्री बाई फोर्थ टीस्पून यानी कि पौना चम्मच नमक, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करके इन मसालों को हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। एक मिनट तक लो फ्लेम पर हमने मसालों को अच्छे से भून लिया। अब हम इसमें बॉईल करके मैश किए हुए आलू ऐड कर देंगे। तो हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके अच्छे से मैश कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक कप हरा धनिया। क्योंकि हमने आलू को ऑलरेडी बॉईल करके इसमें ऐड किया है तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद मसालों के साथ हरे धनिए और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने mirchi vada की स्टफिंग तैयार कर ली। देखिए, हमने इसमें अमचूर ऐड किया है। आप अमचूर की जगह इसमें हाफ़ टी स्पून नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारी तैयार की हुई स्टफिंग को हम मिर्ची में भरेंगे। तो हमने ऑलरेडी सारी मिर्ची में कट्स लगाए हैं और इसके बीज हमने निकाल लिए हैं। क्योंकि ये मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं होती तो आप इसके बीज ना निकालें तो भी चलेगा। अब हमने जो स्टफिंग तैयार की है उसको हम इस तरह से मिर्ची में अच्छे से भर लेंगे। तो इस तरह हम सारी मिर्ची में स्टफिंग को अच्छे से भर लेंगे। इस घोल को रखे हुए पंद्रह मिनट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा और इसे हम घोल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेकिंग सोडा हम इसमें तब ऐड करेंगे जब हम mirchi vada फ्राई कर रहे हों। mirchi vada को फ्राई करने के लिए तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया। अब हमारे बनाए हुए बेसन के घोल में हम मिर्ची को डीप करेंगे। अच्छी तरह इसकी चारों ओर हम घोल को अप्लाई करेंगे। अच्छी तरह इस पर घोल अप्लाई हो जाने के बाद ज़्यादा के घोल को हम इसी में झाड़ कर इसे ऐड कर देंगे तेल में और मीडियम फ्लेम पर हम इनको फ्राई करेंगे।
एक तरफ से अच्छी तरह फ्राई हो जाने के बाद हम इनकी साइड्स को चेंज कर देंगे। साइड्स को चेंज करने में जल्दबाजी नहीं करेंगे, नहीं तो हमने इस पर जो बेसन कोट किया है वो तेल में ही उतर जाएगा। और दूसरी तरफ से भी हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से हमने mirchi vada को मीडियम फ्लेम पर चार मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया। ये देखिए, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको तेल में से निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए mirchi vada को हम बेसन के घोल में अच्छी तरह डीप करने के बाद मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है राजस्थान के फेमस mirchi vada. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।